आप सभी लोगों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। मेरा नाम Sameer Mishra है। मैं अक्सर बच्चों की मोटिवेशन पे आधारित कविताएँ लिखा करता हूँ। तो इस बार आ, मैंने फिर से बच्चों के मोटिवेशन पे ही आधारित कविता लिखी है जिसका शीर्षक है संघर्ष। मतलब ये बच्चों के जीवन में जो उतार चढ़ाव और जो भी चैलेंजेस आते हैं उनको ध्यान में रखते हुए कविता मैंने लिख रखी है। तो पहले मैं एक बार कविता को पढ़ देता हूँ, फिर मैंने किस संदर्भ में कविता लिखने की कोशिश करी है मैं उसे एक्सप्लेन करूँगा। तो कविता की लाइनें कुछ इस प्रकार से हैं। बंजर भूमि में गिरा मैं, बंजर भूमि में गिरा मैं, किस्मत पर मैं रो रहा था। बंजर भूमि में गिरा मैं, किस्मत पर मैं रो रहा था। मारतंड का तपन भी आग में घृत बन रहा था। मारतंड का तपन भी आग में घृत बन रहा था। बगल में तालाब देखा, बगल में तालाब देखा, फूल जिसमें खिल रहे थे। बगल में तालाब देखा, फूल जिसमें खिल रहे थे। अंतर मन में भरी गूंजा, क्या है किस्मत क्या मुकद्दर। बगल में तालाब देखा, फूल जिसमें खिल रहे थे। अंतर मन में भरी गूंजा, क्या है किस्मत क्या मुकद्दर। उठ खड़ा हो देख आगे, रास्ता अब दिख रहा है। उठ खड़ा हो देख आगे, रास्ता अब दिख रहा है। तड़ित के जैसा चमक तू, मेघ के जैसा गरज तू। तड़ित के जैसा चमक तू, मेघ के जैसा गरज तू। ठान ली मैंने तभी से, ना झुकूँगा ना रुकूँगा। तो इस कविता में बेसिकली जैसे मैंने स्टार्ट किया, बंजर भूमि में गिरा मैं। यहाँ पे बंजर भूमि से तात्पर्य ये है, कुछ बच्चे बहुत ही Struggle करती हुई फैमिली से निकल के आते हैं, तो बहुत सारे चैलेंजेस उनके पास होते हैं, फाइनेंशियल चैलेंजेस होते हैं, बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। तो बंजर भूमि का तात्पर्य ये था। बन, वो बच्चा बोलता है, बंजर भूमि में गिरा मैं, किस्मत पर मैं रो रहा था। वो अपने मुकद्दर पे, अपनी किस्मत पे रो रहा है कि भाई आ, मेरा क्या कसूर था कि मैं ऐसी फैमिली में आया। तो बंजर भूमि में गिरा मैं, किस्मत पर मैं रो रहा था। मारतंड का तपन भी आग में घृत बन रहा था। मारतंड मतलब आग बरसाने वाला सूरज। आपने देखा होगा गर्मियों के महीनों में जो सूरज की तपती हुई किरणें होती हैं, तो यहाँ पे मारतंड मतलब जो आग बरसाने वाला सूरज है। तो मारतंड का तपन भी आग में घृत बन रहा था। मतलब जो फाइनेंशियल चैलेंजेस हैं वो सब आग में घी जैसा काम कर रहे हैं, उसको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं। बगल में तालाब देखा, फूल जिस जिसमें खिल रहे थे। ये चीज़ें बच्चों को काफ़ी डीमोटिवेट करती हैं, जहाँ पे कंपैरिजन स्टार्ट होता है। उसके बगल में एक बहुत आलीशान बंगला है, उसको मैंने यहाँ पे तालाब से कंपेयर कर रखा है। बगल में तालाब देखा, फूल जिसमें खिल रहे थे, उसके उस घर के बच्चे फूल जैसे खिल रहे हैं वहाँ पे। मतलब उनके पास अच्छी वो अच्छी गाड़ियों से स्कूल जाते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छा खाना खाते हैं। और जो बगल जो गरीब बच्चा है वो बेसिकली हवाई चप्पल पहनता है, फटी हुई शर्ट पहनता है, बिल्कुल Struggle कर रहा है। तो वो बोलता है भाई मेरे मेरी मतलब क्या इसमें आ, मेरा क्या कसूर था कि मैं ऐसी फैमिली में आया। तो बगल में तालाब देखा, फूल जिसमें खिल रहे थे, अंतर मन में भरी गूंजा, क्या है किस्मत क्या मुकद्दर। अंतर मन, मन मतलब होता है कि अंदर से आवाज आती है कि ये किस्मत या मुकद्दर क्या चीज होती है।
फिर होता है, उठ खड़ा हो देख आगे, अंदर से ही मतलब वो मोटिवेट होता है। तो वो बोलता है, उठ खड़ा हो देख आगे, रास्ता अब दिख रहा है। तो भाई ऐसे सोचने से काम चलेगा नहीं, उठो और आगे देखो, अब तुम्हें रास्ता मिलेगा, दौड़ो, अपना एक खुद का पिच तैयार करो। उठ खड़ा हो देख आगे, रास्ता अब दिख रहा है, तड़ित के जैसा चमक तू, मेघ के जैसा गरज तू। अंदर से आवाज आती है, अब मुझे अब्दुल कलाम बनना है। तड़ित के जैसा चमक तू, मेघ के जैसा गरज तू, अब तू बिजली के जैसा चमकेगा और बादल के जैसा गरजेगा। और फिर वो बच्चा ठानता है, ठान ली मैंने तभी से, ना झुकूंगा ना रुकूंगा। तो इस कविता में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।